New generation Toyota Innova Crysta जो कि लॉन्च होने वाला है कुछ ही दिनों के अंदर। बात करें जापानीज मैन्युफैक्चरिंग कंपनी टोयोटा जब भी Innova Crysta को लॉन्च किया तब से लेकर आज तक गाड़ी बेस्ट सेलिंग मॉडल है टोयोटा के तरफ से। हालांकि दो हज़ार पाँच में Innova Crysta लॉन्च हो चुका था, हालांकि अब तक हो चुका है पंद्रह साल। बात करें Toyota Innova Crysta की नए मॉडल में तो इसमें सुनने को तो यही मिल रहा है काफी कुछ चेंजेस होने वाला है, जैसे कि फ्रेश एक्सटीरियर, फ्रेश इंटीरियर इसमें आपको मिलने वाला है। यानी कि गाड़ी के एक्सटीरियर की बात करें इसमें नया एल ई डी हेडलैम्प मिल जाएगा, नया बड़ा फ्रंट ग्रिल आपको मिल जाएगा, यानी कि टोटली फ्रंट लुक काफी चेंज होने वाला है। उसके साथ साथ आपको साइड प्रोफाइल पे भी थोड़ा थोड़ा चेंजेस मिल जाएगा, बैक प्रोफाइल भी तो टोटली नया होने वाला है, जिसमें आपको एल ई डी टेल लैम्प के साथ बिल्कुल नया डिजाइन मिलने वाला है। इंटीरियर की बात करें, इंटीरियर पे डैशबोर्ड पे आपको चेंजेस मिल जाएगा, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलने वाला है, नाइन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जिसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स भी मिल सकते हैं। बात करें इसमें अपने सेगमेंट में सबसे बेहतरीन फीचर्स भी मिलने वाला है। और बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो पहले से बेहतर तो था, अब भी और भी बेहतर होने वाला है। और सेफ्टी फीचर्स की बात करें, इसमें पहले से बेहतरीन सेफ्टी फीचर्स भी गाड़ी में मिल जाएगा और गाड़ी में हाइब्रिड इंजन का भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। अगर बात करें इस गाड़ी की प्राइस रेंज की, हो सकता है ये गाड़ी को सोलह से लेकर पच्चीस लाख की प्राइस रेंज में इंडिया के मार्केट में ईयरली ट्वेंटी ट्वेंटी वन पे लॉन्च कर दिया जाए। टोयोटा को जाना जाता है अपने बेस्ट इन सर्विस के बारे में, कार की रिलायबिलिटी के बारे में, और गाड़ी तो बेहतरीन रोड असिस्टेंस दे ही देता है। इस वजह से गाड़ी के बेहतरीन सेल्स हो जाता है। यानी कि टोयोटा की कंपनी में Toyota Innova Crysta सबसे ज्यादा सेल्स ही लेता है। तो हो सकता है न्यू जनरेशन फॉर्च्यूनर के जैसे इसमें भी आपको उतना कुछ चेंजेस देखने को ना मिले, या जो चेंजेस आप सुन रहे हैं ये सारे रूमर्स ही हो। और सुनने को तो यही मिल रहा है, अगर एक कंपनी के गाड़ी बेस्ट सेलिंग हो और सबसे ज़्यादा सेल्स ले रहा हो उतने ही फीचर में, तो कंपनी उसमें थोड़ा थोड़ा ही फीचर देगा, उतना कुछ चेंजेस नहीं करेगा। क्योंकि हो सकता है अगर कुछ ज़्यादा चेंजेस कर दिया और लोगों को पसंद ना आए तो कंपनी का तो दीवार। तो यही कुछ सिनारियो हो सकता है Toyota Innova Crysta के साथ। तो हो सकता है कंपनी इसमें थोड़े से ही चेंजेस देकर आपको गाड़ी को लॉन्च कर दे। तो सुनने को तो यही मिल रहा है, हो सकता है ये इतना सारा चेंजेस भी आ जाए, कुछ कंफर्म अभी तक टोयोटा के तरफ से ऑफिशियली नहीं है। तो ये न्यूज आपको कैसा लगा, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, आज अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और ऐसे ऐसे नए नए वीडियो देखना चाहते हो ऑटोमोबाइल्स के ऊपर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। Till then take care, be safe, bye bye.